हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करूंगा भी Russia से जो Donkey के बारे में एजेंट इतना आसान तरीके से बता रहे हैं वो रियल में कैसा होता है। दोस्तों पहले भी मैं Serbia की तीन चार वीडियो ऐसे आपको बता चुका हूं, आपको दिखा चुका हूं वहां के हाल कैसे हैं, रियल में Donkey के हालात कैसे हैं दोस्तों। और वो तो आपने देख ही ली होगी, अगर नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर मेरी Serbia की जो मैंने आपको बताया वो देख लीजिए। और दोस्तों आओ शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे भी जो एजेंट है हमारे माइंड को कैसे वॉश कर देते हैं, कैसे हमें बातों में लगाकर Donkey के लिए हमें ऐसे मना लेते हैं। वो क्या बोलते हैं दोस्तों, उनका कहना ये होता है भी सर Russia से आपको यहाँ से सात दिन के अंदर आपको Russia भेज दिया जाएगा, क्योंकि हमें जो अब्रोड सेटल होना तो हमको बहुत जल्दी पता नहीं क्यों होती है भी, हमें लगता है भी हम बस जल्दी से जल्दी पहुँच जाए, तो ये कारण हमें मरवाते हैं दोस्तों। वो हमें बोलते हैं सात दिनों के अंदर आपको Russia भेज दिया जाएगा, वहाँ हम आपसे डेढ़ या दो लाख रुपए आपकी रीच में लेंगे जब आप पहुँच जाओगे। सबसे पहले तो वहाँ पर आपसे बहुत ज़्यादा वो पैसे ले लेते हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत कम पैसों में Russia का वीज़ा लग जाता है। उसके बाद आपको ये बताया जाता है अभी Russia के साथ सर बेलारूस लगता है, फिनलैंड लगता है ना, आपको आप सर्च कर लीजिए गूगल पर जाकर, आपको मैप देख लीजिए तो देख लीजिए, हम आपको बड़े इजीली शेंजन में एंटर करवा देंगे। तो हम भी क्या करते हैं, गूगल पर जाते हैं, जाके मैप सर्च करते हैं, तो हमें लगता है हाँ यार बेलारूस तो बिल्कुल ही पास है, यूक्रेन है, पोलैंड है, है ना, उसके बाद तो फिनलैंड तो बिल्कुल ही मतलब एक ही बॉर्डर है इनका, तो बड़े आराम से हम शेंजन में एंटर हो जाएंगे जैसे ये बता रहे हैं। मगर गाइस क्या आपको लगता है सच में ऐसा होता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। अगर आपने Russia से बेलारूस जाना ना तो बहुत ही तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा और बहुत इजी नहीं है दोस्तों, बहुत मुश्किलें हैं इसमें, बहुत ही किस्मत वाले निकल पाते हैं, वरना Russia की पुलिस बहुत ही स्ट्रिक्ट है दोस्तों। जो बॉर्डर पुलिस है वो बहुत ही गंदे तरीके से पेश आती है। वो उनको अगर लगता है भी जंगलों में वहाँ से कोई बंदा जा रहे हैं लुक छुप कर, तो उसके पीछे वो कुत्ते भी छोड़ देते हैं दोस्तों। और वो अगर उनको लगता है भी ये बंदा भाग रहा है ना, तो वो गोली भी मार सकते हैं आपको, क्योंकि उनको ऑर्डर है दोस्तों। और कंट्रियों की पुलिस थोड़ा वो और तरीके की होती है, मगर आपको शूट नहीं करेगी, मगर वो आपको शूट कर सकते हैं। ये आप समझ रहे हो ना, मतलब इतना आसान नहीं है दोस्तों भी उनसे नज़र से बचकर आप बेलारूस में एंटर हो जाओ। ये आप बिल्कुल भी अपने माइंड में मत बिठाना, जैसे कि एजेंट आपको बोल देते हैं अभी आपको Russia के एक दिन स्टे करने के बाद आपको नेक्स्ट डे बेलारूस भेज दिया जाएगा, बहुत ही आसान तरीके में टैक्सी में बैठाकर। मतलब जंगलों में आपको बहुत धक्के खाने पड़ेंगे। हाँ, अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो आप निकल जाओगे, वरना आपको Russia की पुलिस पकड़ लेगी। उसके बाद क्या होता है, वो आपको कैंप में रखने के बाद इंडिया ही डिपोर्ट मारेंगे। आप कहाँ कहीं के भी, अगर आप पाकिस्तान के तो आपको पाकिस्तान डिपोर्ट मार दिया जाएगा, अगर इंडिया के तो इंडिया, अगर बांग्लादेश के तो बांग्लादेश। तो ये तो चांस ही नहीं है भी अगर आपको बॉर्डर क्रॉस करते टाइम वहाँ की पुलिस पकड़ ले तो वहाँ आपको Russia में ही रख लेगी या वो आपको आगे बोलेगी जा बेटा बेलारूस चला जाए, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो प्लीज़ सोच समझ कर अपना स्टेप उठाया करो। अगर आपके माइंड में है, आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है, तो आप शेंजन वीज़ा अप्लाई कर लिया करो। अगर बहुत सारे लगते भी हैं, रिफ्यूज़ल भी आती है, इसमें कोई बात नहीं होती दोस्तों। अगर रिफ्यूज़ल आ जाए तो अपना मन मत तोड़ा करो, विश्वास रखो, नेक्स्ट टाइम अप्लाई करो फिर आ जाएगा दोस्तों। मगर ये जो रास्ता है, छः छः महीने कैंप में रहने के बाद आप इंडिया डिपोर्ट हो जाते हो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंडिया Russia से आए हैं, मतलब वो उनका कहना ये है हमारे पंजाबी भाइयों का भी, हम तो यार थप्पड़ थप्पड़ खा के वापस आ गए, मतलब कुछ भी हाथ नहीं लगा, वहाँ से पुलिस से हमें मार खाई वो लग। ये हालात होते हैं दोस्तों। एजेंट का अगर आप पकड़े जाते हो ना बॉर्डर क्रॉस करते टाइम, आपको लगता है भी एजेंट आपका वो करेगा, एजेंट ये बोलेगा भी सर हमने इसको बोला था अभी ऐसे छुप के जाना है, ये सबके सामने आ गया, इससे भागा नहीं गया, आपका लड़के ने ऐसे कर दिया तो भी पकड़ा गया, हमारी इसमें कोई गलती नहीं है। तो एजेंट आपके मतलब कोई गारंटी नहीं लेता, उसकी कुछ नहीं चलती, ठीक है ना। आप समझ रहे हो भी आपको बहला फुसला कर भेज दिया जाता है, क्योंकि ये Russia तक पहुंचाने के लिए उसमें ही पैसा बहुत कमा लेते हैं। उसके बाद तो बात छोड़ो यार, आप पहुंचो ना पहुंचो, उनकी कोई सिरदर्दी नहीं होती है। मेरी वीडियो में मैं चीख चीख कर बताता हूँ भी donkey से बचो, क्योंकि मैं एक और बात बताता हूँ आपको भी, जैसे एजेंट होते हैं ना, वो वीज़ा शो करते हैं अभी हाँ आज हमारा एक वीज़ा लगा है ना, एक वीज़े की फ़ोटो डाल दी उन्होंने, तो आपको लगता है भी ये एजेंट बहुत वीज़ा लेकर आता है। उसके पीछे का सच क्या होता है दोस्तों? उसके पीछे का सच यही होता है कि उसने कम से कम 10-15 वीज़े अगर अप्लाई किए हैं तो अगर 12 रिफ्यूज़ल आ गई, 3 वीज़े आ गए, तो वो कभी भी रिफ्यूज़ल का नहीं बताएगा अभी रिफ्यूज़ल आ चुकी है, इतने वीज़ा रिफ्यूज़ड हो चुके हैं। वो सिर्फ आपको ये बताएगा अभी मेरे पास 3 वीज़ा आ गए, बहुत बड़ी बात है, 3 वीज़ा आ गए, 3 वीज़ा आ गए, तो आपको लगा ये बहुत अच्छा है। चलो मैं उनको बुरा नहीं मानता, क्योंकि वो काम फिर भी एक नंबर का भाई, उसमें कोई धोखा नहीं मैं मानता। मगर ये donkey तो बहुत ही धोखे वाली बात है यार, इसमें तो साफ साफ धोखा है, मतलब किसी की जान से खेलना ये बहुत गलत बात है। तभी मैं ये वीडियो बनाता हूँ चीख चीख कर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ यार लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।